हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार। आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am practicing as a clinical physician. Last two decade से मैं साउथ दिल्ली छतरपुर में as a clinical practitioner practice कर रहा हूँ और हम एक Dr Kumar Education Clinic एक प्लेटफॉर्म है जिस पे हम लोगों को एजुकेट करते हैं, Treatment देते हैं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और ऑफलाइन भी सेम प्लेटफॉर्म है। तो आप Dr Kumar Education Clinic से जुड़िए, अपने को एजुकेट करिए, Prevention करिए, बीमारियों से बचिए और यदि आपको कोई समस्या है तो उसके बारे में जानिए और उसको ट्रीट कराइए। देखो, आज हम बात करेंगे कि पेट का जो इन्फेक्शन है उसमें बार-बार एंटीबायोटिक या फिर पेन किलर खाने से क्या गैस्ट्रिक अल्सर होता है। आंसर इज़ कम्प्लीटली यस। बहुत सारे पेशेंट ने, बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि हमने काफ़ी एंटीबायोटिक खाए, काफ़ी हमने एच पाइलोरिक किट खाई, दर्द की दवाई खाई। रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन एटी परसेंट लोग आ, मतलब इंडिया में खासकर एंटीबायोटिक का ओवरडोज करते हैं, पेन किलर खाते हैं अननेसेसरी। क्लिनिकली मेडिकली उनसे कोई फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन वो एक कहीं ना कहीं आदत है या फिर चलन है या मिथ है। ये एक बहुत बड़ा मिथ भी है कि एंटीबायोटिक ज़रूर खाना चाहिए। आ, हर बीमारी में एंटीबायोटिक की आवश्यकता नहीं होती है और पेन MEDICINE का बहुत ज़्यादा गलत यूज़, एंटीबायोटिक का बहुत ज़्यादा गलत यूज़ आपको अल्सर पैदा करता है, गैस्ट्रिक अल्सर पैदा करता है, जिससे कि फिर आपको और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो एंटीबायोटिक के साइड इफ़ेक्ट से और पेन किलर के साइड इफ़ेक्ट से अल्सर होता है, स्टीरॉइड के साइड इफ़ेक्ट से अल्सर होता है, बहुत लंबी फास्टिंग से अल्सर होता है, एच पाइलोरिक के कारण अल्सर होता है, बहुत ज़्यादा एसिडिक, ऑयली और स्पाइसी यानी बहुत ज़्यादा तीखा खाने से अल्सर पैदा होता है, गरम मसाला, लाल मिर्च और एसिडिक, बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड अल्सरेशन के लिए जिम्मेदार है। और फिर अल्सरेशन के लिए कुछ दूसरी थेरेपी भी जिम्मेदार है, जैसे ट्यूबरक्लोसिस की दवाई में देखा जाता है कि यदि प्रोबायोटिक्स और एंटासिड अच्छे से ना मिलें या पेशेंट अच्छा प्रोटीन ना ले या पेशेंट बहुत ज़्यादा फाइबर ना ले तो ट्यूबरक्लोसिस या फिर कीमो के बाद भी बहुत सारे लोगों को अल्सरेशन देखा जाता है। तो Prevention ऑफ ये है अल्सर का कि आप एंटीबायोटिक विदाउट डॉक्टर के Consultation से ना लें, Consultation के साथ ही लें, पेन किलर खुद ना लें, डॉक्टर से परामर्श करके लें, सेफ पेन किलर और राइट एंटीबायोटिक राइट डोज का चुनाव करें। दूसरी जो सबसे बड़ी एक बुरी आदत है लोगों को, या फिर वो परेशान है, ऑब्सेस हैं, बहुत सारे लोग एच पाइलोरिक किट को बार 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 रिपीट करते हैं, क्योंकि एंडोस्कोपी में एक बार उनका इंप्रेशन आ गया कि भाई उन्हें एच पाइलोरिक पॉजिटिव है, तो वो बार बार वो किट खाते रहते हैं। पहली बात तो ये है कि एच पाइलोरिक किट को रिपीट करना मूर्खता भी है और उससे बार बार खाने से कोई फ़ायदा नहीं होता, आपको और नुकसान होता है। एच पाइलोरिक किट को रिपीट करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
एक बार आप वो किट ले लीजिए, डॉक्टर ने एडवाइस जितने दिन के लिए किया है वो, उसके बाद एच पाइलोरी किट रिपीट ना करें, क्योंकि एच पाइलोरी किट खाने के अपने बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट हैं, उसमें एंटीबायोटिक हैं और उसमें उससे आपको बाद में अल्सरेशन की समस्या भी हो सकती है। उससे बेटर ये है कि आपको यदि अल्सरेशन लगता है, पेट दर्द है, फ्लोटिंग है, तो आप अपने फूड पे काम करिए, आप अपने स्ट्रेस को कम करिए, आप अपनी स्लीप की क्वालिटी को एनहांस करिए। विदाउट मेडिसिन भी पेट की प्रॉब्लम्स को मैनेज किया जा सकता है with a good dietary fibre, right fruits, isabgol, triphala, ये सब चीज़ें हैं जो कि आपकी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स को विदाउट मेडिसिन रेगुलेट कर सकती हैं, ठीक कर सकती है। बट इनका भी सही डोज, सही चुनाव डॉक्टर के द्वारा ही किया जाए तो ही बेटर है, आप खुद से ना करें और अल्सरेशन से बचें। Thank you very much and take care yourself.